नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो आज मैं फिर से आपके लिए बहुत ही यूज़फुल सी वीडियो लेके आई हूँ, जो कि होने वाला है चूहों को लेकर। थंबनेल और वीडियो में देखकर आप समझ ही चुके होंगे आज की वीडियो चूहों को लेकर होने वाली है। आज की वीडियो में हम बिना मारे चूहों को घर से भगाएंगे। अगर आपके घर में चूहे हैं और आप उनको भगाना चाहते हैं बिना मारे, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को फुल वॉच ज़रूर से कीजिएगा। जिस घर में चूहे होते हैं उन्हें पता ही होगा कि चूहे कितने ज़्यादा परेशान करते हैं, कितना ज़्यादा आतंक कर देते हैं। घर में, आपके घर में जितने भी कपड़े हैं उनको कुतर देते हैं। अलमारी, मतलब जो लकड़ी की अलमारी होती है, लकड़ी के बेड होते हैं, उसे भी काट देते हैं और वो भी ख़राब हो जाता है। साथ ही साथ मैट्रेस हो गया, कर्टन हो गया, सारी चीज़ों को ख़राब कर देते हैं। तो ये तो हो गई एक चीज़। साथ ही किचन में जाकर आपके खाने की चीज़ों में भी ये मुंह मारते हैं, जिससे कि वो चीज़ें भी ख़राब हो जाती हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। साथ ही ये आपको भी काट लेते हैं और बहुत ज़्यादा ब्लड निकलता है, इससे इन्फेक्शन का भी खतरा हो जाता है, जो कि हेल्थ के लिए ज़रा भी अच्छा नहीं है। तो इनको हम घर से भगाएंगे बिना मारे, बिना इनको नुकसान पहुंचाए। वैसे तो इनको मारने के लिए, इनको भगाने के लिए मार्केट में बहुत सारी दवाएं मिलती हैं, जिसका यूज़ करके आप इनको मार देते हैं। मीन्स इनको इस जो दवाइयाँ मिलती हैं उसको लाकर जब रख देते हैं तो चूहे खाकर उन्हें मर जाते हैं। इससे होता क्या है, एक तो चूहे मर जाते हैं और चूहों को हमें मारना नहीं है, इन्हें घर से भगाना है। चूहे जब मर जाते हैं तो घर में ये कहीं भी छुप जाते हैं, किसी भी कोने में जाकर ये मर जाते हैं, जिससे कि हमें पता नहीं चलता है कि चूहे कहाँ पर मरे हैं और उससे पूरे घर में बहुत ही गंदी सी स्मेल हो जाती है। साथ ही साथ पूरे घर में इन्फेक्शन का खतरा हो जाता है, बैक्टीरिया हो जाते हैं, जो कि हेल्थ के लिए ज़रा भी अच्छा नहीं है। तो आज हम ये सारी प्रॉब्लम से बचेंगे, बिना मारे इनको भगाएंगे। एक सेकंड में आपके घर से चूहे घर से भाग जाएंगे और वापस कभी भी लौट कर नहीं आएंगे। मीन्स बस आपको ये रेमेडी यूज़ करनी है और चूहे ऐसे भागेंगे कि कोसों दूर तक आपको दिखाई नहीं देंगे। तो वीडियो को ज़रूर से वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर ज़रा सी भी यूज़फुल लगे तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें चूहे भगाने के लिए चाहिए लाल मिर्च। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए लाल मिर्च। अगर आपके पास तीखी लाल मिर्च का पाउडर है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो जो साबुत लाल मिर्च आती है ना, वो काफ़ी तीखी होती है, तो आपको वो ले लेनी है। तो यहाँ पर मेरे पास तीखी लाल मिर्च का पाउडर नहीं था, तो मैंने यहाँ पर जो साबुत लाल मिर्च होती है ना सूखी हुई, वो ले ली है। तो यहाँ पर हम दो लाल मिर्च का यूज़ कर रहे हैं और इसको हमने डाल दी है, जिसमें कि हम अदरक कूटते हैं, बस इसके अंदर डाल देना है और इसको हमें कूट लेना है। तो ये थोड़ी सी सीली हुई है तो ये पूरी तरीके से नहीं कुटेंगी, बस हमें इसे दरदरा सा पीस लेना है।
तो यहाँ पर इसको हमने अच्छे से कूट लिया है। कूटने के बाद अब आपको क्या करना है, एक फ्राइंग पैन लेना है और फ्राइंग पैन के अंदर ये कुटी हुई मिर्ची इसके अंदर डाल देनी है। अब इसमें ऐड करेंगे हम फिटकरी, जो कि हम सभी के घर में होती ही है। अगर नहीं है तो मार्केट में इजीली आपको किसी भी स्टोर पर या पंसारी की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको लेनी है थोड़ी सी फिटकरी। तो ये जो रेमेडी हम बना रहे हैं, इसमें हम वो सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं जो कि चूहों को ज़रा भी पसंद नहीं है या चूहों को एलर्जी है। चूहे उन्हें की स्मेल भी ज़रा बर्दाश्त नहीं कर सकते। जैसे कि हमने लाल मिर्च ली तो लाल मिर्च भी चूहों को ज़रा भी पसंद नहीं होती, उसका टेस्ट उनको ज़रा भी अच्छा नहीं लगता। साथ ही हमने लिया फिटकरी फिटकरी की स्मेल, इसका टेस्ट उनको ज़रा भी पसंद नहीं है। हमने फिटकरी को भी थोड़ा सा फिटकरी का टुकड़ा लिया है, उसको हमने अच्छे से इसमें कूट लिया है, इसका हमने बारीक सा पाउडर बना लिया है। तो मिर्ची को भी मैं इसी के अंदर डाल दूँगी जिससे कि मैं इसको और कूट लूँ और इसका भी अच्छे से इसमें फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ देखिए हमने दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इन दोनों चीज़ों को हम फिर से डाल देंगे सॉस पैन में इस तरीके से। अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं कपूर। तो यहाँ पर देखिए जो कि आप पूजा में यूज़ करते हैं ना कपूर, वही कपूर लेना है। जो कपूर की फ्रेगनेंस होती है ना वो चूहों को ज़रा भी पसंद नहीं होती है, इसकी खुशबू सूंघते ही चूहे भाग जाते हैं। तो हम इसको बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनाने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें हम इसमें डालते जाएँगे। तो यहाँ देखिए हमने इसको भी अच्छे से इसका बारीक सा पाउडर बना लिया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब आपको क्या करना है यहाँ पर, अब इसके अंदर आपको डालना है पानी। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, तरीके से नॉर्मल पानी लेना है और इसके अंदर डाल देना है। डालने के बाद अब इसको गैस के ऊपर इसको उबालने के लिए रख देना है। इसको अच्छे से उबालना है और एक चीज़ का ध्यान रखिए, इसको ढककर उबालिएगा नहीं। जब आप इसको उबालेंगे ना तो मिर्ची और इन सब की जो महक है ना बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, जिससे आपको छींकें वगैरह स्टार्ट हो सकती हैं। तो इसको कवर करके उबालिएगा। मैंने ऐसे ही उबाला था तो मुझे बहुत सारी छींकें आने लगी थी। तो यहाँ देखिए इसको उबाल लेना है। साथ ही इसमें एक दो चीज़ें और ऐड करेंगे जो कि मैं साथ ही साथ इसमें डालती जाऊँगी। अब इसमें आपको डालना है पुदीने का पत्ते का रस, या फिर अगर आपके पास पेपरमेंट ऑयल है वो डाल दें, नहीं तो आपके पास सूखा पुदीने का जो पाउडर है वो भी आप इसमें डाल दें। तो मेरे पास फ्रेश पुदीना नहीं था तो मेरे पास पुदीने का जो पाउडर था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। पुदीने की जो महक होती है वो भी चूहों को ज़रा भी बर्दाश्त नहीं होती है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आ जाएगा इससे। तो यहाँ पर मेरे पास पुदीने का जो पाउडर है, मतलब पुदीना जो सुखाकर हम उसका पाउडर बना लेते हैं ना, वो ही इसके अंदर डाल देना है। तो यहाँ देखिए एक चम्मच के लगभग मैंने इसके अंदर पुदीने का पाउडर डाल दिया है। और साथ ही अगर आपके पास पेपरमेंट ऑयल है तो वो भी ज़रूर से डालिएगा, बहुत ही अच्छा होता है वो चूहों को भगाने के लिए। तो मेरे पास नहीं था तो थोड़ा सा मैंने इसमें क्या किया है, जो विक्स होता है, जो बाम वगैरह होता है ना, वो हमने इसके अंदर थोड़ा सा डाल दिया है। तो यहाँ देखिए वो भी हमने इसके अंदर डाल दिया, वो भी गर्म में डालिएगा, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। डालने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब मिक्स हो जाए इसको बाद इसको ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद अब आपको इसको किसी भी एक बर्तन में छान लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कप ले लिया है, उसके अंदर मैं इसको छान लूँगी। अगर आप किसी ग्लास वगैरह जो भी जिसमें भी छानना चाहें उसमें छान लें, अच्छे से इसको छान लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको छान लिया है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सी इसकी खुशबू आ रही है और चूहे इस जैसे ही आप इसको डालेंगे तो चूहे भाग जाएंगे। अब यहाँ पर आपको लेना है फॉइल पेपर। तो यहाँ पर देखिए फॉइल पेपर से मैंने एक इसमें से थोड़ा सा फॉइल पेपर लिया है, इसको फोल्ड किया है और इससे एक कोन बना लेनी है। तो यहाँ देखिए हमने इस कोन बना ली है। कोन बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको लेनी है कोई भी स्प्रे बॉटल और स्प्रे बॉटल में आपको इसको भर लेना है। तो यहाँ देखिए इस कोन की हेल्प से हम स्प्रे बॉटल के अंदर ये सारा लिक्विड भर देंगे। भरने के बाद अब आपको क्या करना है, जहाँ भी आपको लगता है कि चूहे यहाँ पर आते हैं या उनका यहाँ पर रहते हैं या आप कि मतलब आपने देखा हो कि यहाँ से बहुत ज़्यादा निकलते हैं, जैसे किचन हो गया, फ्रिज के नीचे हो गया, बेड के नीचे हो गया, जहाँ भी आपको लगता है कि चूहे यहाँ पर हैं तो नहीं, तो वहाँ पर इस लिक्विड को आपको स्प्रे कर देना है और चूहे वहाँ से भाग जाएंगे, वापस कभी भी लौट कर नहीं आएंगे कि ये इतना स्ट्रॉन्ग इसकी फ्रेगनेंस है जो कि चूहों को ज़रा भी बर्दाश्त नहीं होगी और चूहे भाग जाएंगे। मीन्स आपके घर के आसपास भी कोसों दूर तक वो नज़र नहीं आएंगे। ये रेमेडी आपके घर से चूहों को नौ दो ग्यारह कर देगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और एक कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आप मुझे किस शहर या किस सिटी से देख रहे हैं, जानकर बहुत अच्छा लगता है। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.